Hello friend, health tips official में आपका स्वागत है। आइए जानते हैं सर्दी के मौसम में बच्चों को खांसी जुकाम से कैसे बचाएँ। बच्चों को बार बार जुकाम होना एक गंभीर बीमारी का संकेत हो सकता है। आमतौर पर बुखार या जुकाम होने के बाद बच्चों को निमोनिया होता है। 10 से 12 दिन में भी ये ठीक हो जाता है, लेकिन कई ये खतरनाक भी होता है, खासकर पाँच साल से छोटे बच्चे और साठ साल से ज़्यादा उम्र के लोगों में, क्योंकि इनकी इम्यूनिटी कम होती है। बच्चों में जुकाम एक वायरस के तरह होता है, इसीलिए आप कुछ घरेलू नुस्खों से भी अपने बच्चे का खांसी जुकाम ठीक कर सकते हैं। सर्दी जुकाम में आप कोशिश करें कि अपने बच्चे को डेयरी प्रोडक्ट खाना बहुत कम दें, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है सर्दी जुकाम में हमारे बच्चे को, इसलिए डेयरी वाला खाना आप सर्दी जुकाम में अवॉइड। सर्दी जुकाम में बुखार सामान्य बात है। बुखार की वजह से शरीर में पानी की कमी होती है, इसलिए सर्दी जुकाम में नारियल पानी पीना आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है। ये हमारे शरीर में पानी की मात्रा को बनाए रखने में मदद करता है। नारियल पानी में ग्लूकोज काफ़ी अच्छा होता है, जो हमारे शरीर को हाइड्रेट। छोटे बच्चों को सर्दी होने पर छोटी सी कली लहसुन की लें और उसे बारीक पीस लें, उसमें हल्का सा शहद मिला दें और बच्चे को चटाएं। ये दिन में दो से तीन बार करें, रात को सोने से पहले, सुबह उठने के बाद और दोपहर तक। इससे आपके बच्चे की सर्दी जुकाम ठीक हो। बच्चों को तुलसी और अदरक की चाय थोड़ी थोड़ी मात्रा में पिलाएं, ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन होता है सर्दी जुकाम को ठीक करने के लिए। रोज़ बच्चों को रात को सोते समय एक गिलास हल्दी वाला दूध मिलाकर दें। अपने बच्चों को ज़िंदगी भर सर्दी से दूर रखने के लिए उसे रोज़ाना सुबह के समय खाली पेट तुलसी के तीन चार पत्ते खिलाएं और एक गिलास पानी पिलाएं। ये भी बहुत अच्छा होता है बच्चे को सर्दी से बचा। नवजात शिशु को जुकाम से बचाने के उपाय कभी-कभी बहुत मुश्किल होते हैं। ऐसे में अजवाइन का उपयोग किया जा सकता है। इसके लिए अजवाइन को थोड़ा सा लेकर हल्की आंच पर भूनें और इसकी एक चुटकी सी पोटली बना लें। इस पोटली को अपने नवजात शिशु की नाक के पास लगाएं, जिससे अजवाइन की महक से भी बच्चे की सर्दी जुकाम ठीक होने लगेगी।